Exercise 3.1 इस पूरी एक्सरसाइज में एडिशन के सम्स हैं, यानी आपको सिर्फ इसमें प्लस करनी है। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो है, इनमें सिर्फ इन्हें ऐड करना है। सिक्स फोर टेन, टेन के ज़ीरो, राइट वाली डिजिट को लिखा जाता है और लेफ़्ट वाली डिजिट कैरी में चली जाती है। तो सिक्स एंड फोर टेन होते हैं, टेन के zero one carry. Nine and two eleven, eleven में वन ऐड किया ट्वेल्व, ट्वेल्व का यहाँ पे हमने टू लिख लिया, फिर वन कैरी। फाइव और फोर नाइन होता है, नाइन में वन जो कैरी गया था उसको ऐड किया तो आंसर मिला टेन, टेन के ज़ीरो, फिर वन कैरी। सेवन और सिक्स थर्टीन, थर्टीन में वन ऐड किया फोर्टीन, फोर्टीन का फोर यहाँ वन कैरी। सेवन और थ्री होता है टेन, टेन में वन इलेवन, वन ऐड किया तो हो गया इलेवन, इलेवन में इलेवन का वन यहाँ पर लिखा और वन गया कैरी में। फोर टू सिक्स, सिक्स और वन जो ऊपर कैरी में था वो हो गया सेवन, तो हमने यहाँ सेवन लिख लिया। अब हमारे पास कोई कैरी नहीं बचा है, तो फाइव और थ्री एट। बस इसी तरीके से सभी सम्स करने हैं। Question number two, arrange the in columns and add the following. इनको कॉलम्स में अरेंज करना है और फिर ऐड करना है। एक क्वेश्चन में तीन नंबर दिए गए हैं, वन टू थ्री। इनको कॉलम में लिखकर फिर ऐड करना है, यानी कि जैसे फर्स्ट क्वेश्चन था बिल्कुल वैसे ही। कॉलम में लिखने का मतलब है कि एक नंबर के नीचे दूसरा नंबर, उसके नीचे थर्ड नंबर और फिर उसे ऐड करना है इस तरीके से। पहले आप क्वेश्चन लिखेंगे। हर क्वेश्चन में सबसे पहले जो क्वेश्चन दिया गया होता है वो आप लिखेंगे, जैसे कि ये है क्वेश्चन, ये क्वेश्चन है, मैंने आपको सिर्फ सॉल्यूशन प्रोवाइड किए हैं, तो आप पहले बुक में से देखकर या पीडीएफ में से देखकर क्वेश्चन उतारेंगे, उसके बाद जो मैं सॉल्यूशन दे रही हूँ वो आप लिखेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट नंबर ये था, सेकंड और थर्ड ये था, ठीक है। <clears throat> फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, ये तीन नंबर थे जिनको हमने कॉलम में लगा लिया। कॉलम में लगाने के बाद इनको ऐड करेंगे। क्वेश्चन नंबर बी है, इसमें देखिए कॉमा यहाँ पर गलत जगह पर लगाया हुआ है। वंस टेंस हंड्रेड, यहाँ पर कॉमा आना है, थाउजेंड टेन थाउजेंड कॉमा, क्योंकि आगे के दो नंबर में भी इंडियन सिस्टम के अकॉर्डिंग ही कॉमा लगाया हुआ है। तो इन्हें कॉलम में लगाने के बाद फिर ऐड कर देना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन सिर्फ सिक्स लाख तक दिया हुआ है, उसके बाद जो सेकंड नंबर है वो फोर करोड़ है, उसके बाद वाला नंबर टू करोड़ है। तो आप जब नंबर्स लिखेंगे तो उसको इधर से लिखना स्टार्ट करना है, राइट हैंड साइड से, ठीक है। यहाँ से लिखना स्टार्ट करेंगे तो डिजिट्स गलत जगह पर हो जाएंगी, इसलिए आपको राइट साइड से स्टार्ट करना है।
अब ऐड इनको फिर आप, आपने ऐड करना है। अब देखिए टू के ऊपर भी यहाँ पे कोई डिजिट नहीं है, फोर के ऊपर भी कोई डिजिट नहीं है। इसी तरीके से सी पार्ट में है फिफ्टी फोर लाख तक नंबर है, सेकंड नंबर करोड़ तक है और थर्ड नंबर टेन करोड़ तक है। तो जब आप राइट साइड से लिखना स्टार्ट करेंगे तो कोई नंबर गलत जगह पर नहीं बैठेगा और अगर किसी नंबर के ऊपर कोई स्पेस खाली रहता है तो कोई बात नहीं, बस आप सही जगह पर नंबर लिखेंगे और उसे ऐड करेंगे। जिस तरीके से आपने डी पार्ट देखा, फर्स्ट नंबर दिया गया था, हमने राइट साइड से लिखना स्टार्ट किया, सेकंड नंबर को राइट साइड से एक नंबर के नीचे यानी एक डिजिट के नीचे एक डिजिट आनी चाहिए, आगे पीछे नहीं करेंगे, उससे ही प्लस करने में आपको मिस्टेक हो जाएगी आपसे, ठीक है। तो एक नंबर के नीचे एक नंबर ही होना चाहिए जिससे कि सॉल्व करने में, ऐड करने में ईज रहे। क्वेश्चन नंबर थ्री है, the population of Odisha in the year of 2011 was forty, forty one million nine hundred forty seven thousand two hundred fifty. दो हज़ार ग्यारह में उड़ीसा की पॉपुलेशन इकतालीस मिलियन नौ सौ सैंतालीस हज़ार दो सौ पचास थी। अगले साल ये इतना बढ़ गई, five lakh eighty seven thousand two hundred ten, इतना लोग उसमें और ऐड हो गए। What was the population in the year two thousand twelve, तो 2012 में यानी अगले साल कितनी पॉपुलेशन हो गई, तो क्या करेंगे, ऐड करना इसमें। Population of Odisha in 2011, 2011 में उड़ीसा की पॉपुलेशन है ये, इंक्रीज्ड बाय, बढ़ गई कितनी, इतने इतने लोग उसमें और ऐड हो गए। अब कितनी पॉपुलेशन है, पॉपुलेशन ऑफ ओडिशा इन 2012, तो 2012 में कितनी पॉपुलेशन हो गई है ये पता करने के लिए दोनों को ऐड कर देंगे। क्वेश्चन नंबर फोर है, the difference between two numbers is eight crore seventy five lakh thirty one thousand five hundred fifty eight. दो नंबर हैं, दो नंबर का डिफरेंस इतना दिया गया है, ठीक है, कोई दो नंबर रहे होंगे, दोनों को माइनस किया तो माइनस करने पर इतना आंसर आया। अब जिन दो नंबर को माइनस किया गया था उनमें से छोटा वाला नंबर जिसको नीचे रखते हैं, बड़े नंबर को ऊपर रखते हैं, छोटे को नीचे रखते हैं और फिर माइनस करते हैं, तो छोटे वाला नंबर तो ये है, फाइंड द ग्रेटर नंबर, तो बड़े वाला नंबर जिसमें से इसको माइनस किया गया था वो नंबर क्या होगा, तो उस नंबर को निकालने के लिए देखिए क्या लिखा, पहले तो वो डिफरेंस जो आया था यानी उनको माइनस करके जो आंसर आया था वो लिखा था, और जो जिन दो नंबर को माइनस किया उनमें से जो स्मॉलर नंबर है वो ये है, तो बड़ा नंबर क्या रहा होगा, ग्रेटर नंबर निकालने के लिए उन दोनों को भी ऐड करेंगे, ठीक है। जब उन दोनों को ऐड करेंगे तो फाइनली हमें आंसर मिलेगा वही नंबर जिस नंबर में से हमने ये ग्रेटर नंबर है इस नंबर में से इसको माइनस किया तो ये आंसर आया था। फिफ्थ क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन, एक नंबर है जो इससे इतना अधिक है, ठीक है, एक नंबर है जो इतने में इतना और ज़्यादा है, तो वो नंबर क्या होगा, दोनों को ऐड कर लेंगे और आंसर आ जाएगा, ठीक है। दोनों नंबर को ऐड करके हमें आंसर मिल जाएगा, यह है रिक्वायर्ड नंबर, यानी वो नंबर जो हमें चाहिए था।